हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पर। स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको मैंने इससे पहले वाली वीडियो में बताया था कि यदि किसी का CPCT फॉर्म गलत हो गया है, उसमें डेट ऑफ बर्थ गलत आ गई है या मम्मी पापा के नाम गलत हो गए हैं या कैंडिडेट का नाम ही गलत हो गया है, तो उसको किस प्रकार से सुधारना है, इसके लिए मैंने आपको ग्रीवेंस करना बताया था। उसके बाद मैंने आपसे कहा था कि अब आपको एडिट की विंडो यहाँ पर ओपन होने वाली है। तो देखिए स्टूडेंट्स, एग्जिस्टिंग यूजर पर हम करेंगे क्लिक। यहाँ पर हम अपना यूज़र आईडी और हम पासवर्ड यहाँ पर एंटर करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर पासवर्ड देखिए एंटर कर रहे हैं और लॉगिन पर हमें करना है क्लिक। ठीक है ना स्टूडेंट्स, यहाँ पर आपके अभी तक आज से बात करें, सुबह से बात करें तो यहाँ पर एडिट का ये ऑप्शन हमें देखने को नहीं मिल रहा था, लेकिन अब ये हमें एडिट का ऑप्शन देखने को मिलने लगा है। स्टूडेंट्स, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, ये एक कैंडिडेट है जिनके इस अगर फॉर्म को आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर कैंडिडेट का जो नाम है वही उसके मदर्स नेम में आ रहा है। मतलब जब इसका फॉर्म फिलअप हो रहा था तब यहाँ पर मदर्स नेम में कैंडिडेट का ही नाम एंटर हो गया है, जो कि गलत हो गया है। अब इसको किस प्रकार से सुधारना है, तो इसके लिए स्टूडेंट द्वारा हेल्प डेस्क पर जाकर, जैसा कि मैंने आपको बताया था, यहाँ पर ग्रीवेंस के लिए यहाँ पर अप्लाई किया था और यहाँ पर स्पष्ट कहा गया था कि आपका जैसे ही फॉर्म फिलअप होना खत्म होंगे उसके कुछ ही समय बाद आपको दो दिन के लिए ये एडिट विंडो ओपन हो जाएगी। तो उस हिसाब से फॉर्म फिलअप होना 28 तारीख को ख़त्म हो गए थे, बंद हो गए थे, मतलब क्लोज हुए थे 28 सितंबर को। आज है 30 सितंबर। आज यहाँ पर एडिट का ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल रहा है। यह सिर्फ दो दिन के लिए रहेगा, इसके बाद यह यहाँ से फिर से स्किप हो जाएगा। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमें करना है एडिट पर क्लिक, इसके बाद हमें करना है प्लस के साइन पर क्लिक और यहाँ पर हम जैसे क्लिक करते हैं तो एक नया हमें यहाँ पर विंडो देखने को मिलता है, जहाँ पर एप्लीकेबल एग्जाम फी अमाउंट यहाँ पर कितना है, पचास रुपये है। हमें इसको यहाँ पर बिल डेस्क पर जाकर और इसको एंटर करना है। अब यहाँ पर जैसे ही आप करेंगे तो यहाँ पर सबमिट का ऑप्शन हमें देखने को मिलता है। हम करेंगे इस पर क्लिक और ओके पर करेंगे क्लिक, तो यहाँ पर हमें एक नई विंडो फिर से ओपन होगी। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमें debit card, debit card, ATM pin ये भी हमें यूज़ करने को दिया गया है। यहाँ पर यूपीआई का ऑप्शन हमें दिया नहीं गया है। अब क्या कर सकते हैं, तो देखिए स्टूडेंट्स, आपका जो एटीएम कार्ड है उस कार्ड का आपको यहाँ पर नंबर एंटर करना होगा। जैसे कि मैं यहाँ पर एक नंबर अपना एटीएम कार्ड का यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ, ब्लर किया हुआ है सुरक्षा की दृष्टि से। मंथ आप यहाँ पर डालेंगे कि आपका कौन सा मंथ है, इसमें आपके कार्ड पर, सभी के कार्ड पे पीछे की तरफ लिखा रहता है। सीवीवी नंबर आपको डालना है यहाँ पर, और उसके बाद में यहाँ पर कार्ड होल्डर का नेम यहाँ पर आपको डालना है। ये सभी मैंने जानकारी को यहाँ पर स्किप किया हुआ है और यहाँ पर मेक पेमेंट पर हम करेंगे क्लिक। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जीएसटी वगैरह का कन्वेक्शन मिलाकर टोटल अमाउंट सिक्सटी फाइव रुपीज़ बन रहा है। आपको इसको प्रोसेस्ड विद पेमेंट पर करना है क्लिक। मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया है। इसके बाद में स्टूडेंट्स यहाँ पर आपके मोबाइल पर मैसेज भी आएगा ओटीपी के रूप में, आपको वो ओटीपी इसमें एंटर करनी होगी। तो देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर जो हमारे मोबाइल पर ओटीपी आई है, हम उस ओटीपी को यहाँ पर एंटर करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये ओटीपी एंटर कर दिया और मेक पेमेंट पर करेंगे क्लिक। मेक पेमेंट पर क्लिक करने के बाद ये जो प्रोसेस है ये कंप्लीट होगी हमारी। थोड़ा टाइम लग सकता है स्टूडेंट्स। देखिए यहाँ पर हमारा यह सब कुछ यहाँ पर क्लियर हो गया है। हमारा जो पेमेंट था वह भी यहाँ पर सक्सेसफुल हो गया है। जो ये इन्फॉर्मेशन आ रही है आप इसको लिख लीजिए कहीं पर ताकि आपको आगे जाके प्रॉब्लम ना हो। तो ये तो आपने लिख ली इन्फॉर्मेशन और एप्लीकेशन सीक्वेंस नंबर तो ये भी आप लिख लीजिए। पेमेंट आपका यहाँ पर कंप्लीट हो गया है, ठीक है ना स्टूडेंट्स। अब आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना, आपकी ये प्रोसेस तो हो गई आपकी कंप्लीट। इसके बाद में अब आपको वापस अपने एप्लीकेशन फॉर्म पर जाना है और व्यू पर आप करेंगे क्लिक। अब जब आप व्यू पर क्लिक करेंगे स्टूडेंट्स तो आप देखिए यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ में राइट साइड में प्रिंट फॉर्म के बगल में एडिट CPCT Application Form नाम से अब एक आपको नया ऑप्शन यहाँ पर आपकी प्रोफाइल में जुड़ गया है। आप जैसे ही यहाँ पर अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक नई विंडो ओपन हो जाएगी। टाइम लग सकता है, थोड़ा सा इंतजार कीजिए। देखिए स्टूडेंट्स अब यहाँ पर हमारी सभी कुछ जानकारी यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है, जैसे कैंडिडेट का नाम, कैंडिडेट के फादर्स का father's name, candidate mother name. तो देखिए यहाँ पर क्या हुआ था, मदर्स नेम में कैंडिडेट का ही नाम यहाँ पर ऐड हो गया था, तो हम इनकी मदर का नाम यहाँ पर वापस जोड़ दे रहे हैं। देखिए ये इनकी मदर का नाम है। यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स बहुत ध्यान से स्पेलिंग एंटर कीजिए ताकि फिर से वही प्रॉब्लम ना हो, पता चला कि फिर आपने एडिट किया और फिर आपने गलती कर ली। देखिए इसके बाद में यहाँ पर मदर्स नेम में हमने यहाँ पर एंटर कर दिया है। उसके बाद में स्टूडेंट्स के सरनेम जो है, अगर मिडिल नेम है तो उसको भी एंटर कीजिए, सरनेम जो है आपको उसको एंटर करना है यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर चेक कर ले रहा हूँ इस स्टूडेंट का, ऐसा ना हो स्टूडेंट्स की वीडियो बनाने के चक्कर में इस, इसका भी मैं गलत कर दूँ फॉर्म। तो यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लेके इसका सब कुछ डिटेल मैं चेक कर रहा हूँ यहाँ पर। अब देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर आपके नाम में कोई भी चेंजेस का तो यहाँ पर ऑप्शन देखिए हो जाएगा, है ना। फिर इसके बाद में पिता का नाम, माता का नाम और यहाँ पर आपका मेल फीमेल आपका जो जेंडर है उसको भी आप देख सकते हैं। और यहाँ पर और ऑप्शन नहीं मिल रहे हैं, जैसे डेट ऑफ बर्थ का यहाँ पर ऑप्शन फिलहाल में तो ओपन नहीं हो रहा है, इसको देखना पड़ेगा कि किस प्रकार से। हालांकि ये दो तीन चीज़ें हैं, आप इनको देखिए ओपन करके, आपको इनमें सब कुछ मिलेगा। मोबाइल नंबर भी आप यहाँ पर और भी जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है आप इसको ऐड यहाँ पर एडिट कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स हमें सिर्फ यहाँ पर कैंडिडेट के मदर का नेम यहाँ पर एडिट करना था, तो हमने इसको एडिट कर दिया। उसके बाद हम करेंगे नेक्स्ट पर क्लिक। जैसे ही हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो हमारी ये क्वालिफिकेशन के बारे में यहाँ पर जानकारी दी हुई है, उसमें अगर कोई चेंजेस करना है तो आप यहाँ पर चेंजेस कर सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट पर हम फिर से करेंगे क्लिक और यहाँ पर हमारी जो भी जानकारी है हमने उसको यहाँ पर लास्ट में हम यहाँ पर जो इनकी टर्म और कंडीशन है हम उसको करेंगे I agree. Preview भी अगर आप देखना चाहें तो प्रीव्यू भी यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो आप देखिए ज़रूर इस प्रीव्यू को कि किस प्रकार से आपका जो फॉर्म है वह यहाँ पर आपको दिखने वाला है। तो यहाँ पर हमारा जो फॉर्म है इसमें कैंडिडेट का नाम सही हो गया है, पिता का नाम सही हो गया है, माता का नाम इनकी मदर्स नेम जो था वह भी अब सही हो गया है और यहाँ पर और सभी इनकी जानकारी सही है। हम यहाँ पर ओके पर करेंगे वापस क्लिक और हम यहाँ पर सबमिट पर कर देंगे यहाँ पर क्लिक, ओके पर करना है क्लिक और यहाँ पर हमें और इसके बाद में अब कुछ नहीं करना पड़ेगा। तो स्टूडेंट्स ये थी हमारी प्रोसेस और ये हमने कर ली है इसको कंप्लीट। तो स्टूडेंट्स जो हमने सबमिट किया उसके बाद में अब हम इस स्टूडेंट का वापस हम जाते हैं इनके फॉर्म पर, जो हमने पहले यहाँ पर फॉर्म देखा था। तो देखिए यहाँ पर लॉग आउट हो गया है, जैसे कोई बात नहीं, हम फिर से इसको लॉगिन करेंगे और यहाँ पर पासवर्ड को एंटर करेंगे और लॉगिन पर करेंगे क्लिक। हमने जैसे ही यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक किया, एप्लीकेशन फॉर्म पर जाएंगे। इस कैंडिडेट का फर्स्ट जो हमारा था वह यहाँ पर प्रॉब्लम थी मदर्स नेम में। तो आप देखिए स्टूडेंट यहाँ पर मदर्स नेम में कैंडिडेट का नाम आ रहा था, अब इनकी जगह पर इनकी मदर्स नेम यहाँ पर आने लगा है। मतलब आपका जो फॉर्म था वह यहाँ पर बिल्कुल सही हो गया है। और स्टूडेंट्स इसमें एक और खासियत है, जब आप एक बार सुधार करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन एडिट करने का विंडो यहाँ पर ऑप्शन था वह यहाँ से हट जाएगा। अब आपने सिर्फ एक ही बार आप यहाँ पर कर सकते थे ये सब यहाँ पर प्रोसेस। तो स्टूडेंट्स अब उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा कि हम किस प्रकार से इसमें एडिटिंग कर सकते हैं अपने फॉर्म में। स्टूडेंट्स वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी है तो इसको लाइक कीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए और चैनल को तो सब्सक्राइब कीजिए। साथ में यदि आपको प्रिपरेशन करना है बहुत अच्छी तो आप नोट्स परचेस कर सकते हैं। स्टूडेंट्स यदि आप हमारी हेल्प करना चाहते हैं तो अपने व्हाट्सएप स्टेटस में इस वीडियो को लगाकर अधिक से अधिक इसको फैलाइए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।